Hello everyone, welcome to KV Teachers Guild. So बच्चों अभी हम स्टार्ट करेंगे क्लास सेवेंथ इंग्लिश का चैप्टर नंबर सेवन, जिसका नाम है the invention of Vita Wonk. Invent करना मतलब किसी नई चीज की खोज करना, आविष्कार करना। सो अभी वीटा वोंक क्या है और किसके लिए यूज की जाती है, इसके बारे में हम चैप्टर में रीड करेंगे। उससे पहले बिफोर you read में कुछ क्वेश्चंस हैं। Who are the oldest people you know? कौन वो सबसे बूढ़े लोग हैं जिनके बारे में आप जानते हैं? What are the oldest things you have? कौन सी सबसे पुरानी चीज़ें आपके पास हैं, आपके घर में या फिर आपकी सिटी, टाउन और विलेज में? How old are they? और वो कितनी पुरानी हैं? Have you ever wished that you were older? क्या आपने कभी ऐसा विश किया है, ऐसा चाहा है कि आप काश बड़े होते? Have you wish that you could grow up in a hurry? या फिर आप जल्दी जल्दी बड़े हो जाए। ओके, स्टार्ट करते हैं chapter. Mister Willy Wonka begins by inventing Wonka white. Mister Willy Wonka, ये एक साइंटिस्ट का नाम है। इन्होंने शुरुआत की किसकी इन्वेंशन से? वोंका वाइट की इन्वेंशन से। इन्होंने वोंका वाइट का आविष्कार किया विच मेक्स पीपल यंगर। अभी वोंका वाइट क्या करती थी? ये लोगों को यंगर बनाती थी, उनकी एज कम करती थी। But Wonka white is too strong, लेकिन वोंका वाइट बहुत ज़्यादा स्ट्रांग थी। सो सम पीपल डिसअपियर, तो कुछ लोग गायब होने लगे because their age becomes minus, क्योंकि उनकी एज माइनस में चली गई। मान लीजिए कोई ट्वेंटी ईयर्स का है, वोंका वाइट ने उसकी एज फिफ्टी कम कर दी, सो ट्वेंटी माइनस फिफ्टी कितना होगा? Minus thirty. One person actually becomes minus eighty seven, एक पर्सन की एज एक्चुअली में माइनस एटी सेवन हो गई थी, which means he is got to wait eighty seven years before he can come back. तो माइनस एटी सेवन का क्या मतलब है? अभी उसको एटी सेवन ईयर्स वेट करना होगा वापस आने के लिए। माइनस एटी सेवन में अगर हम ऐड करेंगे एटी सेवन, तब उसकी एज जीरो होगी। तो मतलब कि the person will have to wait eighty seven years to take birth. Eighty seven years के बाद उसका जन्म होगा और फिर उसकी एज वन टू थ्री फोर, एक दो तीन चार साल का वो होगा। Mister Willy Wonka must invent a new thing. तो मिस्टर विली वोंका को अभी इस चीज़ को करेक्ट करने के लिए किसी नई चीज़ को इन्वेंट करना होगा। Part one, Mister Wonka said, so once again I rolled up my sleeves. फिर से मैंने अपनी स्लीव्स को रोल किया and set to work. Set to work का मतलब है बिगैन टू वर्क, काम करना शुरू किया। Once again I squeezed my brain. Brain को स्क्वीज करना मतलब बहुत, अ, सोचना किसी चीज़ के बारे में। Searching for the new recipe. Recipe मतलब इंस्ट्रक्शंस फॉर मेकिंग समथिंग, कुछ बनाने के लिए जो इंस्ट्रक्शंस होती है, जो स्टेप्स होते हैं, उसको रेसिपी कहते हैं। तो अभी मैं सर्च कर रहा था एक नई रेसिपी को। I had to create age. मुझे क्या करना होगा अभी? एज को क्रिएट करना होगा। To make people old, old, older, oldest, जिससे कि मैं लोगों को और बड़ा बना सकूं। I cried for now the idea was beginning to come. और मुझे अभी नए नए आइडियाज आने लगे। What is the oldest living thing in the world, कि दुनिया में सबसे पुरानी चीज कौन सी है। What lives longer than anything else, कौन सी वो चीज है जो सबसे ज्यादा टाइम तक जीती है, जिंदा रहती है।
A tree, Charlie said. Charlie एक छोटा बच्चा है जो मिस्टर वोंका के साथ काम करता था, तो वो कहता है कि एक पेड़ वो चीज़ है जो ज़्यादा लंबे टाइम तक जिंदा रहती है। Right you are Charlie, but what kind of a tree? कि तुम बिल्कुल सही हो कि ट्रीज की एज बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन किस तरह का पेड़? Not the Douglas fir. ये डगलस फर नहीं है, ना ही ओक है। इन सभी को अभी हम डिस्कस करेंगे, पिक्चर्स भी देखेंगे। Not the cedar, नहीं सी, ना ही ये सीडर है। नो नो माई बॉय। तीनों को देखते हैं। फर क्या है? डगलस फर एक ट्री है जिसकी निडल जैसी लीव्स होती है और कोनिकल होता है, कोन होता है ऐसा ऊपर से। ओक क्या है? A family of large trees with a hard wood. इसकी वुड बहुत हार्ड होती है। The chinar in Kashmir is a kind of oak tree. जो चिनार है कश्मीर में वो एक टाइप का ओक ट्री ही है। सीडर एक एवरग्रीन ट्री है with hard red sweet smelling wood. इसकी वुड से, लकड़ी से बहुत अच्छी खुशबू आती है। Used for making boxes, pencils, fences etcetera. और इसको बॉक्सेस, फेंसेस और पेंसिल्स बनाने के लिए यूज किया जाता है। सो ये है Douglas fir, then oak and cedar. तो मिस्टर वोंका बताते हैं कि ये जो पेड़ है जिसकी एज सबसे ज्यादा है, ये ना तो डगलस फर है, ना ही ओक है और ना ही सीडर है। It is a tree called the bristlecone pine. ये एक पेड़ है जिसे हम कहते हैं ब्रिसलकोन पाइन। ये देखिए, ये है bristlecone pine that grows upon the slopes of Wheeler Peak in Nevada, USA. USA के नेवाडा में एक पीक है जिसका नाम है व्हीलर पीक, मतलब एक पहाड़ी है और उसके स्लोप्स पर यहाँ पर ये पेड़ उगते हैं जिनका नाम है bristlecone pines. You can find bristlecone pines on Wheeler Peak today that are over 4000 years old. तुम्हें यहाँ पर अभी भी वो पेड़ मिल जाएँगे जो 4000 साल से भी ज्यादा पुराने हैं। This is fact Charlie, और ये बिल्कुल फैक्ट है। Ask any dendrochronologist. Dendrochronologist हम बोलते हैं उन लोगों को, उन साइंटिस्ट को जो किसी ट्री की एज फाइंड करते हैं। एंड, uh, लुक that word, ये वर्ड आपको डिक्शनरी में ढूंढना है। So that started me off. तो यहाँ से मैंने अभी काम करना शुरू किया। I jumped into the great glass elevator. ये चार्ली की बुक में ग्रेट ग्लास एलिवेटर एक क्विक मीन ऑफ ट्रांसपोर्टेशन था, तो मैं उस पर जाता हूँ and rushed all over the world collecting special items from the oldest living things. और जो सबसे ओल्डेस्ट लिविंग थिंग्स थी, सबसे पुरानी चीज़ें थी जो जिंदा थी, उनसे मैंने कुछ स्पेशल आइटम्स को कलेक्ट करना स्टार्ट किया। अभी उन आइटम्स के नाम यहाँ पर आपको गिवन है। So number 1, a pint of sap from a 4000 year old bristlecone pine. सबसे पहले तो ब्रिसलकोन पाइन से एक पिंट, पिंट एक मेजरमेंट की यूनिट है जो हाफ लीटर से थोड़ा सा कम होता है। सैप, सैप मतलब जो प्लांट के अंदर जूस होता है। तो सबसे पहले तो उन्होंने एक 4000 साल पुराने ब्रिसलकोन पाइन से एक पिंट सैप लिया उसका।
Then the toe nail clippings from a 168 year old Russian farmer called Petrovich Grigoro Grigorovich. उसके बाद एक फार्मर था जो 168 इयर्स का था रशिया में, जिसका नाम आपको दिया पेट्रोविच ग्रिगोरोविच। तो उसके टोज के नेल क्लिपिंग इन्होंने ले लिए, पैरों की उंगलियों के नेल्स उनको कट करके। उसके बाद an egg laid by a 200 year old tortoise belonging to the king of Tonga. King of Tonga के पास एक 200 साल का टोटोइस था, उसने जो एग दिया हुआ था उसको इन्होंने ले लिया। Then the tail of a 51 year old horse in Arabia. Arabia में 51 इयर्स का एक हॉर्स था, उसकी टेल ले ली, पूंछ ले ली। The whiskers of a 36 year old cat called crumpets. ये है क्रम्पेट्स। सो एक 36 ईयर ओल्ड क्रम्पेट थी जिसकी इन्होंने विस्कर्स ले ली। An old flea which had lived on crumpets for 36 years. और इन इस क्रम्पेट्स के ऊपर एक फ्ली था। फ्ली बोलते हैं एक इंसेक्ट को जो ब्लड को सक करता है एनिमल के, जैसे ह्यूमन बीइंग में लाइस होती है, जू होती है, बिल्कुल वैसे ही। तो ऐसी एक फ्ली था जो इन क्रम्पेट्स के ऊपर 36 साल से रह रहा था, उस फ्ली को इन्होंने ले लिया। ये देखिए, ये है flea. Next, the tail of a 207 year old giant rat from Tibet. Tibet में एक जायंट बड़ा सा रैट था जो 207 साल का था, उसकी टेल इन्होंने ले ली। Then the black teeth of a 97 year old grimalkin living in a cave on Mount Popocatepetl. ये माउंटेन है पोपोकैटेपिटल, इसके ऊपर एक ग्रिमाल्किन, ग्रिमाल्किन एक टाइप की कैट होती है। ये देखिए, ये है ग्रिमाल्किन। तो एक 97 ईयर ओल्ड ग्रिमाल्किन थी, उसके ब्लैक टीथ इन्होंने ले लिए। The knuckle bones of a 700 year old cattalo from Peru. Peru की एक कैटलू, ये एक टाइप की बफेलो है, ये है कैटलू, इसका, इसकी नकल बोन्स उन्होंने ले ली। ओके, सो ये कुछ चीजें मिस्टर वोंका ने इकट्ठी की। ब्रिसलकोन पाइन का सैप, उसके बाद टो नेल की क्लिपिंग एक फार्मर की जो कि 168 इयर्स का था, और ये ब्रिसलकोन पाइन 4000 इयर्स ओल्ड था। एग लिया उन्होंने एक 200 ईयर ओल्ड टोटोइस का, टेल ली एक हॉर्स की जो 51 इयर्स का था, विस्कर्स ली एक क्रम्पेट की जो एक कैट है और ये 36 साल की थी, फ्ली जो इस क्रम्पेट्स के ऊपर रहता था वो भी 36 इयर्स से रह रहा था, टेल ली एक 207 इयर्स ओल्ड रैट की, उसके बाद टीथ लिए ग्रिमाल्किन के जो 97 इयर्स ओल्ड थी, और कैटलू जो 700 इयर्स ओल्ड थी उसके नकल बोन्स लिए। ओके, उसके बाद कॉम्प्रिहेंशन चेक है जिसको हम क्वेश्चन आंसर्स की वीडियो में कवर करेंगे। Now next is second part.
All over the world Charlie, Mister Wonka went on. अभी मिस्टर वोंका ने कुछ चीज़ें बताई जो उन्होंने कलेक्ट की, फिर वो आगे कहते कहते हैं कि पूरी दुनिया में मैं घूमा हूँ Charlie. I track down very old and ancient animals. मैंने जो बहुत ही पुराने एंशिएंट एनिमल्स थे उनको ट्रैक किया and took an important little bit of something from each of them, और उनसे थोड़ी थोड़ी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें ले ली, भले ही वो एक उनका बाल हो, आईब्रो हो, और sometimes it was no more than an ounce और two of the jam scraped from between its toes while it was sleeping. और कई बार एनिमल अगर सोया हुआ है उसके टोज के बीच में, उसके पैरों के बीच में जो मैल जम गई है वो मैंने ले ली एक आउंस या फिर two. I track down the whistle pig, ये कुछ और नाम आपको दिए हैं, whistle pig, the bobolink, the stork, the polyfrog, the giant curlicue, the stinging slug and the venomous squeakquel who can spit poison right into your eye from 50 yards away. ये एक स्नेक का नाम दिया है जो वेनेमस है और ये वेनम को स्प्लिट स्पिट कर सकता है आपकी आंखों में 50 यार्ड्स दूर से ही। But there is no time to tell you about them all now. बहुत सारी चीज़ें मैंने ली, कुछ के बारे में ऊपर आपको बताया गया है, कुछ एक ये दी हुई है और भी है, लेकिन उन सब के बारे में बताने का अभी टाइम नहीं है Charlie. Let me just say quickly, तो मैं जल्दी से बस इतना ही कहूँगा that in the end, आखिर में after lots of boiling and bubbling and mixing and testing in my inventing room, मैंने अपने इन्वेंटिंग रूम में इन सभी चीज़ों को मिक्स किया, बॉयल किया, टेस्ट किया, I produce one tiny cupful of oily black liquid. तो उसके बाद इनको क्या मिला, एक ऑयली सा ब्लैक लिक्विड इन्होंने प्रोड्यूस किया and gave 4 drops of it to a brave 20 year old Oompa Loompa volunteer to see what happened. Oompa Loompa ये जो शॉर्ट मैन थे उनको कहा जाता था, उनमें से एक मैन ने, ऊम्पा लूम्पा ने वॉलंटियर किया, उसको इन्होंने 4 ड्रॉप्स दी इस लिक्विड के जो उन्होंने बनाया था। और ये ऊम्पा लूम्पा कितने साल के थे, 20 इयर्स के थे। What did happen, Charlie asked. तो अभी चार्ली पूछता है कि फिर क्या हुआ जब उसने 4 drops Lee. It was fantastic, cried Mister Wonka. The moment he swallowed it, जैसे उसने उसको निगला, स्वालो किया, ही बिगैन रिंकलिंग। जैसे बूढ़े लोग होते हैं ना, रिंकल्स उनको आ जाते हैं, रिंकल्स आगे झुर्रियां पड़ने लगी ऊम्पा लूम्पा को, and shrivelling up all over, shrivel वो करने लगा, कांपने लगा जैसे बूढ़े लोग कांपते हैं। His hair started dropping off, उसके बाल गिरने लगे। And his teeth started falling out, दांत उसके सारे बाहर आ गए। And before I know it he had suddenly become an old fellow of 75। और जब तक मैं कुछ जान पाता वो 75 इयर्स का हो गया उम्पा लुम्पा, जो 20 इयर्स का था। And thus my dear Charlie, और इस तरीके से Charlie was Vita Wonk invented. तो जो पहले इनकी इन्वेंशन थी वोंका वाइट, उसका ऑपोजिट इसका नाम उन्होंने रखा, क्योंकि काम भी ऑपोजिट ही था, वो यंगर बनाती थी, थी, नाम है इसका वोंका वाइट।
So ये थी आपकी स्टोरी। राइटर है Roald Dahl, from Charlie and the Great Glass Elevator. Novel है जिससे ये लिया गया है, एक पार्ट है उसका। ओके, दैट्स ऑल स्टूडेंट्स। इसी के साथ चैप्टर ओवर होता है। Question answers we will discuss in another video. Thank you so much for watching.